नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस रात्रिकालीन संस्करण में। और आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ रहस्यों की, कुछ रहस्योद्घाटन होंगे आज। और वो The Kashmir Files, वो फिल्म जिसको आप सभी लोगों ने इतना पसंद किया और उसके रिकॉर्ड बनवा दिया। तो कश्मीरी भाइयों की वही जो व्यथा गाथा थी वो कैसे पर्दे पर उतरी, और उसके लिए आज हम बात करने जा रहे हैं डॉक्टर Surinder Kaul से। स्वागत है आपका सुरिंदर जी। डॉक्टर Surinder Kaul जो है, मैं परिचय करा दूं थोड़ा, आप ह्यूस्टन टेक्सास में हैं, फिजिशियन हैं और ग्लोबल कश्मीरी पंडित डायस्पोरा के को फाउंडर हैं।
नमस्ते संजय जी।
और आप ही बताएंगे, क्योंकि आपका इसमें एक महत्वपूर्ण पात्र रहा है इस फिल्म के पर्दे पर उतरने के संबंध में, तो इसलिए आप ही बताएंगे कि यह संभव कैसे हुआ। तो सुरिंदर जी, ये आपके मन में कब से चल रहा था कि ये जो घटनाएं हुई कश्मीरी पंडितों के साथ में, कश्मीरी हिंदुओं के साथ में, बल्कि भारतीय हिंदुओं के साथ में इस प्रकार की जो घटनाएं हुई, तो इनके ऊपर जो है इस तरह की फिल्म बननी चाहिए, ये विचार कब, कहाँ, कैसे आया और इसके लिए क्या प्रयास हुए? थोड़ा आप इसका हमें बैकग्राउंड बताएंगे जिससे फिर हमें आगे समझने में सहायता मिल सके कि ये Kashmir Files का जो ये पूरा कथानक है वो कैसे उतरा पर्दे पर।
बिल्कुल संजय जी, सबसे पहले आपके सभी दर्शकों को मेरा ह्यूस्टन से नमस्ते। और संजय जी, आपका आपका जो चैनल The Jaipur Dialogues पिछले इतने वर्षों से हमारे समाज के प्रति जो हमारी समस्याएं हैं उनको उजागर करने में जो आपने पहल करी है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग सभी आपका चैनल बहुत प्यार से आ, हमारे सभी लोग यूएस में, कनाडा में, न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में बहुत प्यार से इसको देखते हैं और बहुत सराहना करते हैं। और आपको बहुत बहुत बधाई कि आपका ये चैनल तो पूरा फुल फ्लेज्ड एक मीडिया चैनल ही बन गया है। तो मैं आपको और भी सक्सेस की कामना करते हुए, देखिए जहां तक Kashmir Files है उसके पीछे तो बहुत सारी चीजें हुई हैं जिसके बारे में मैं संक्षिप्त में एक कंटेक्स्ट देना चाहता हूँ।
धन्यवाद आपका।
जैसे आप सभी लोगों को मालूम है कि कश्मीर में, कश्मीर एक फाउंटेन हेड था भारतीय संस्कृति का, जहाँ पे काफी नॉलेज एक्सचेंज हुआ करता था। और वही कश्मीर, वही पवित्र स्थान पिछले 700-800 वर्षों में एक बहुत ही भयंकर एक स्पिरिचुअल लैंड को दरकिनार करते हुए जो वहां पे सिस्टम चल रहा था, तो उसके हम शिकार होते गए। जैसे आपको मालूम है कि हमारा निर्वासन, ये तो 1990 और 1988-89 का तो हमारा आ, आ, सातवां निर्वासन था।
सातवां निर्वासन है।
बिल्कुल। और ये निर्वासन जो था ये हमारे स्वतंत्र भारत में हुआ।
जी।
और स्वतंत्र भारत में वो भी 40-50 साल पहले नहीं हुआ। ये तो अभी
वैसे छठा निर्वासन भी स्वतंत्र भारत में ही हुआ था।
छठा निर्वासन भी स्वतंत्र भारत में ही हुआ था। और, और ये, ये वो भी 50 साल 60 साल पहले नहीं हुआ था, ये तो बिल्कुल रीसेंट था। और इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी नहीं थी। वो हमारे लिए बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि हमारा समाज एक छोटा समाज था और आ, इतना रिसोर्सेज नहीं थे, और उस समय टेलीफोन्स बहुत ही कुछ ही घरों में हुआ करते थे। तो जो हम लोगों ने झेला, जो समाज ने झेला, उसको बताना बहुत ही बर्बरता के साथ जो जो भी हुआ, ये एक हमारे मन में, सबों में, पूरे समाज में एक मन में इसका एक बहुत ही खुरेदना जिसको कहते थे, अब 33 साल हो गए, मगर ये तो हमारा चलेगा और मन से नहीं निकलेगा। मगर मुश्किल तब हुई थी जब इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं थी, और जानकारी नहीं होने के बाद भी जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम था इसको एक्सप्लॉइट कर रहा था, इसको ब्रेन वॉश, इसको व्हाइट वॉश कर रहा था। और जहां पे हमने देखा कि एक ऐसी त्रासदी हुई और इतनी मूवीज कश्मीर के बारे में पिछले 33 वर्षों में बनी, और इतने दुख के साथ हमको कहना पड़ता है कि हमारा ये जो इंडिपेंडेंट इंडिया का इतनी बड़ी त्रासदी हुई, इसका पूरा दरकिनार कर दिया गया, इसका पूरा व्हाइट वॉश कर दिया गया। और इन कंट्री क्या दिखाते थे बॉलीवुड में, किस तरह से टेररिज्म को ग्लोरीफाई करते थे, किस तरह से उसका लॉजिक और तथ्य देते थे कि भाई वो Terrorist क्यों बना, वो उस बेचारे को, वो तो बेचारा था, वो तो बिल्कुल सीधा साधा आदमी था, देखो उस पे क्या अत्याचार हुए कि उसको Terrorist बनना पड़ा। और यहाँ पे जो हमारी गाथा जिनको बर्बरता से मार दिया गया, आम, कोई सुओ मोटो एक्शन नहीं हुआ, पूरा लॉ एंड ऑर्डर कोलैप्स हो गया, पूरा जुडिशरी कोलैप्स हो गया, इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं थी, इसका बहुत ही दुख था हमें। तो खैर हमारी जो 33 साल की निर्वासन की जर्नी थी, उसमें पहले कुछ सारे वर्ष तो अपने आप को समेटने में ही लगा हम सबों को, सभी परिवारों को, क्योंकि हम तो सड़क पे आ गए अचानक, कुछ भी नहीं था। और उसको समेटते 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 हमको ये पता चला कि हमारे साथ हुआ क्या।
और मुझे मालूम है कि हमारी जो समाज की ट्रेजेक्टरी थी, जो स्ट्रगल इन एक्साइल था, उसमें भी हम लोग इसको Exodus बोलते थे, एथनिक क्लिनजिंग बोलते थे। तो हमने 2016-2017 में इसका पूरा रिसर्च किया कि कितने लोग मरे, किस तरह से मारा गया, क्या सिचुएशन है, कितने एफआईआर हुए। और उसके पश्चात जब हमको पता लगा कि ये क्या हुआ है, तो हमने पूरे अंतरराष्ट्रीय क्षति प्राप्त ह्यूमन राइट लॉयर्स के साथ बात करी और उन्होंने कहा ये तो जेनोसाइड है, ये तो नरसंहार है। और वहां से जाके हमने पूरे समाज में, पूरे जितने भी हमारे ऑर्गेनाइजेशंस थे, उनके साथ तालमेल करके ये बताया कि ये जेनोसाइड है। इसमें मैं क्रेडिट देना चाहता हूं राकेश कौल साहब को, जो कि आपके कार्यक्रम में आए हैं, न्यू जर्सी में रहते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल आया।
उन्होंने ही इसकी पहली पहल करी, ने बोला नहीं ये तो जेनोसाइड है और हमको इस जेनोसाइड के बारे में बताना है। तो खैर पिछले दस वर्षों से हम प्रयास करते थे कि एक फ़िल्म के माध्यम से ये जो वहां पे स्वतंत्र भारत में हुआ इसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करें, और वो भी किसी नफरत के बढ़ावा देने के लिए नहीं, क्योंकि ये एक हिस्ट्री का ऐसा पन्ना था जिसको काट के फेंक दिया था। और फिर हमको तब मुश्किल होता था जब हमारा पॉलिटिकल सिस्टम, तब का पॉलिटिकल सिस्टम, स्टेट का पॉलिटिकल सिस्टम और सेपरेटिस्ट के साथ एक एक रिलेशनशिप बना के हमारे इस त्रासदी पे, हमारे जख्मों पे नमक छिड़कने का काम कर रहे थे कि भाई ये लोग निकल गए क्योंकि जगमोहन ने इनके लिए जहाज लाए थे, जगमोहन ने इनको ये कर दिया था क्योंकि इनको कत्ले आम करना था, ये सारा व्हाइट वॉश कर दिया, ये सारा मैनिपुलेशन का खेल चल रहा था। तो वहां पे जाते जाते हमने संपर्क किया जिनके, जिन्होंने अपनों को खोया, जिसने अपने भाई को खोया, जिसने अपने बहन को खोया, जिसने अपने माँ को खोया, अपने बाप को खोया, ऐसे सारे परिवारों के साथ संपर्क करते करते हमको असलियत का पता चला कि क्या हुआ है। और वो जाके तब हमने सबों से संपर्क करने में ये कहा कि आपको बोलना पड़ेगा, आपको बोलना पड़ेगा, अपने लिए नहीं, आप लोगों ने तो अपनों को खो ही दिया, सबों ने खो लिया, मगर बाकी जो बचा है उसको बचाने के लिए बोलना पड़ेगा, पूरे विश्व भर में बोलना पड़ेगा। जब ये माहौल बनता गया, बनता गया, बनता गया, और हम लोगों ने भी संपर्क करने की कोशिश करी बॉलीवुड के डायरेक्टर्स से, और तीन चार लोगों से हमने संपर्क भी किया, उनके साथ पूरा प्रोजेक्ट को डिस्कस भी किया। तो वहां से आके जो उनके मन में एक मेन इश्यू जो उनको सता रहा था कि भाई ये एक बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है, इसमें रिस्क बहुत हैं, इसमें बहुत खतरे हैं और बाकी किसी न किसी वजह से इसको दरकिनार किया जाता था। जबकि हम ही बोल रहे थे कि हम पैसा देंगे, हम चाहते हैं कि एक डॉक्यूमेंट्री बने, हम पूरा रिसर्च में आपकी मदद करेंगे, तो समहाउ वो नहीं बन पाया। और वर्ष 2018 में विवेक जी ह्यूस्टन आए थे और मेरे मित्र हैं यहाँ पे ह्यूस्टन में कर्मन्या प्रोडक्शंस के प्रमोद बुरावली जी, आनंद श्रीवास्तव जी, उन्होंने, वो उनकी बेंच चल रही थी और उन्होंने मेरे को बुलाया कश्मीर के बारे में बात करने के लिए। तो मैं विवेक जी से बात किया, उनको मैंने पूरा कश्मीर का जो इतिहास है और जो हमारी जो नरसंहार की गाथा है, निर्वासन का ये जो भी स्ट्रगल्स थे उसके बारे में उनसे पूरा बात किया और हमने रिक्वेस्ट करी कि आप इस प्रोजेक्ट को लीजिए, क्योंकि उस समय विवेक जी जो आ रहे थे बहुत बोल्ड प्रोजेक्ट्स ले रहे थे। तो मैंने बोला ये तो डायरेक्टर है जो कि इतना रिस्क उठा रहे हैं, चाहे वो अर्बन नक्सल्स हैं, चाहे वो बुद्धा इन ट्रैफिक जैम है, पूरा एक्सपोज कर रहे हैं। आई थिंक यही सही बंदा है। तो वहां पे बात करते करते बात करते करते विवेक जी ने <laughs> मुझसे कहा कि भाई डॉक्टर साहब देखिए, जो आप जेनोसाइड की स्टोरी बताते हैं, जेनोसाइड का जो पिक्चर होता है वो है कि भाई जिनकी हड्डियां दिख रही हों, जिनके कपड़े फटे हुए हों, जिनके तन पे कुछ ढकने के लिए कुछ नहीं हो, वो वो इमेज है जेनोसाइड का। मगर आप लोग तो बड़े नॉलेजेबल हैं, आप प्रोफेसर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, तो कौन ये यकीन करेगा कि आपके साथ जेनोसाइड हो? तो जब ये बात चल रही थी तो उसमें थोड़ा आर्गुमेंट भी हुआ। मैंने विवेक जी जब आप इस तरह से बोलेंगे तो फिर तो हमारे लिए कुछ बचा ही नहीं, फिर तो भारत तो पूरा खोखला हो चुका है, फिर तो है ही नहीं, फिर तो किसी में दम ही नहीं है कि ऐसा प्रोजेक्ट लेने के लिए। तो एनी how इस स्टेज पे वहां पे डिस्कशन होने के बाद विवेक जी भारत वापस गए और वहां पे शायद उनने पल्लवी जी से, जो कि अब हमको पता चल रहा है, तो पल्लवी जी से बात करी, उन्होंने बोला कि ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट है। तो पल्लवी जी ने बोला क्यों कश्मीर पे, वहां पे ऐसा क्या हुआ है कि जो आप पूरा प्रोजेक्ट इस पर मूवी लेने के लिए उतारू हो गए हैं। तो तो फिर जब उनने थोड़ा थोड़ा रिसर्च किया तो लगभग एक महीने के बाद विवेक जी का कॉल आ रहा है, बोला था, बोले कि ये मैं प्रोजेक्ट लूँगा। तो मेरी पल्लवी जी से बात हो गई है और हमारे बच्चों के साथ बात हो गई कि यह है क्योंकि इसमें रिस्क बहुत है, तो बच्चों को भी बताना पड़ेगा कि क्या करने जा रहे हैं। और नहीं, हमने तय किया है ये भारत की कहानी है, इसको पर्दे पे उतारना बहुत जरूरी है। तो वहां पे जाके जब उन्होंने ये हमको आश्वासन दिया, बोले कि नहीं मेरे को आपके पैसे नहीं चाहिए, डॉक्यूमेंट्री देखने में कोई मजा नहीं है, इसको फुल फ्लैश स्क्रीन पे उतारा जाएगा, एक फीचर फिल्म बनाई जाएगी और उसके बाद देखते हैं और क्या होगा। तो वहां पे ये जो सीड था The Kashmir Files का, वहां पे आ, ये सॉइल में डाल दिया था। और उसके बाद फिर अच्छी एक्सरसाइज शुरू होती है जब उन्होंने किया कि कैसे करेंगे, किस तरह से करेंगे।
जी।
तो फिर उन्नीस, दो हज़ार बीस में, जब ये 2018 में बात हुई थी, 2019 में कुछ हमने एक्सचेंज किए थे डायलॉग्स की क्या होना चाहिए, क्या रूपरेखा होना चाहिए। तो 2020 में उन्होंने टीम हर एक जगह भेज दी। हमारे जैसे हमारा समाज बहुत सारे टुकड़ों में <laughs> बढ़ चुका था, तो कश्मीर, दिल्ली में, जयपुर में, लखनऊ में, अहमदाबाद में, जगती में, तो यहाँ पे उनने पूरी टीम भेजी। और फिर उनने कहा कि मैं खाली वहां पे नहीं टीम भेजना चाहता हूं, मैं पूरे विश्व भर में जहां पे भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनों को खोया है, मैं उनसे बात करना चाहता हूं, उनका मैं लॉन्ग फॉर्मेट इंटरव्यू करना चाहता हूं। तो तब जाके 2020 में उन्होंने फिर यूएस में आए, यूएस में करीब 8-10 शहरों में वो घूमे, घूमे, जहां जहां पे ये विक्टिम्स रहते थे उनके घर पे गए, 100-100 माइल्स ड्राइव करके उनके घर पे गए, उनको अपने घर पे सुना कैसे हुआ, 4-4 घंटे लॉन्ग फॉर्मेट इंटरव्यूज किए और अपने पैसों पे, अपने पैसों पे वो हर एक जगह गए। फिर वहां से वो यूनाइटेड किंगडम भी गए, वहां के शहरों में गए, वहां से हमारे लोग कनाडा से भी आए, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये सारा, क्योंकि इसका जो हमारा फाउंडेशन था ग्लोबल कश्मीरी पंडित डायस्पोरा का, कि, कि हर एक जगह से हमारा तालमेल था, तो उसको हमने यूटिलाइज किया इस पूरे प्रोजेक्ट के लिए। और इतनी तपस्या, इतनी तपस्या इस सारे मिशन में हुई कि इतना रिसर्च हुआ, तब जाके 700 टेस्टिमोनियल्स इकट्ठा हुए। और इतना जो कि हम भी ये हुए कि कितना सारा डैमेज हुआ है, कितना सारा डैमेज हुआ है। तब जब जाके ये सारा मटेरियल मिला तो उसके बाद फिर उन्होंने उसको समेटने लगे, उसके बाद स्क्रिप्ट बना, उसके बाद एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, किस तरह से होने चाहिए। और उस बीच कोविड का चैलेंज आ गया। तो जो ही मेरे को मालूम है कि विवेक जी, मैं भी जम्मू गया था यूएसए, तो विवेक जी ने बोला कि मैं भी टीम लेके जम्मू ही आ रहा हूँ और हम लोग रेकी करेंगे कश्मीर में शूटिंग वूटिंग के बारे में, कहाँ पे क्या करना है। तो वहां पे उनने रेकी किया, कश्मीर गए टीम लेके वहां पे, आ, फिर वहां से वापस आए और वहां पे पूरा एक प्रोजेक्ट बम्बई में वहां पे उनने नारियल फोड़ने की प्रथा कर दी, तो वहां पे गणेश मंदिर में जाके, और नेक्स्ट डे लॉकडाउन शुरू हो और फिर हाँ लॉकडाउन लॉकडाउन शुरू हो गया।
ओह! नेक्स्ट डे। और
और ये जो सारा प्रोजेक्ट था, इतने उतार चढ़ाव, इतने उतार चढ़ाव, इतने चैलेंजेस के बीच आ, वो एक डिविनिटी थी, मतलब कि डिवाइन जो हमारे ब्लेसिंग्स थे मार्टियर्स के, हमारे जो हमारे तीर्थ स्थल है, सभी साधु संतों के पूरा ब्लेसिंग्स था इस पे, इस प्रोजेक्ट पे। इतने उतार चढ़ाव, मैं तो आपको काफी एग्जांपल्स दे सकता हूँ। तब जाके फिर ये पूरा कंप्लीट शूटिंग हुई। तो कश्मीर में भी शूटिंग हुई, उत्तराखंड में भी शूटिंग हुई, मुंबई में भी शूटिंग हुई। और फिर आप प्रोडक्ट जब पूरा बना तो फिर सेकंड वेव कोविड का आया, आप कैसे रिलीज करें, किस तरह से रिलीज करें, आ, क्या हो रहा है, तो वो सारे चैलेंजेस इस सारे जर्नी में आए गए। फिर आपको मालूम ही कि नेट रिजल्ट कैसा रहा, किस तरह से रहा, इसका मार्केटिंग कोई
एक कश्मीर में शूटिंग में आपको प्रॉब्लम्स नहीं आई थी क्या?
कश्मीर में शूटिंग में आ, उस समय जब ये गए थे उस समय काफी बर्फ गिरी थी वहां पे, और ये एक कोइंसिडेंस ही था क्योंकि 1990 में जब हम लोग निकले जनवरी के महीने, दिसंबर जनवरी आ, से निकलना चालू हो गया था, जबकि टेररिज्म 1988-89 से ही स्टार्ट हुआ था। तो मगर जब हम निकल रहे थे तो उस समय भी बहुत बर्फबारी हुई थी, जो हमारा डल लेक है वो भी फ्रीज हो गया था। और इस बार जब विवेक जी वहां पे शूटिंग करने के लिए गए उस समय भी डल लेक फ्रीज हुआ था, तो वो वहां पे सर्दी का माहौल था, बर्फ गिरी थी, तो उनका जो कुछ शॉट्स लेने थे तो वो ले लिए उनने, तो वहां पे कुछ हुआ था थोड़ा बहुत, बट इतना कुछ ज्यादा नहीं हुआ।
जी। हाँ, क्योंकि मुझे लगता है कि, कि मैंने देखा था कि हो सकता है कि भाई कश्मीर में प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि 370 हट चुका था, वो जो आपके जो कटिंग एज थी।
पर संजय जी, आपके दर्शकों को बड़ा इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ। मतलब विवेक जी जब एडमिनिस्ट्रेशन में बात, बात कर रहे थे कि भाई मेरे को ये प्रोजेक्ट करना है, शूटिंग करनी है, सिक्योरिटी है, वो है, तो सभी उनको डिस्करेज करते थे। वो एडमिनिस्ट्रेशन बोलता था, अरे क्या रखा है इस मूवी पे, अरे कोई लव स्टोरी बना दीजिए, ये क्या दिखा रहे हो, अरे इसको रहने दो। मतलब कितने चैलेंजेस एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल्स पे भी आ रहे थे, पॉलिटिकल लेवल पे भी uh, जो भी झेलना पड़ता था। तो ये पिछले चार, तीन चार साल में जो हुआ आ, बहुत ही इस पे तो दस किताबें लिखी जाएँगी, मगर मैं सच में विवेक जी, पल्लवी जी को I salute them, they stood their grounds. उन्होंने बिल्कुल बज नहीं किया। उनको तो बहुत सारे मीडिया चैनल्स तो इसको बहुत अच्छे दाम में खरीदना चाह रहे थे, मगर उनको उन्होंने ही बताया कि भाई आ, वो कहते थे कि भाई अगर आप इस्लामिक टेररिज्म का नाम लिखते हैं, इसमें फिर आपको हिंदू टेररिज्म भी रखना पड़ेगा। So I should salute him, I should salute him कि जो उन्होंने ही delivered on he promised, he did not compromise. शायद कोई दूसरा होता तो कंप्रोमाइज कर लेता, तो ठीक है पैसे मिल रहे हैं, ठीक है कोई बीच का रास्ता निकाल लेते हैं, तो मगर नहीं किया उन्होंने, कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। That is how I will, we will always respect him for वो।
हाँ, उससे पहले वो शिकारा बनी तो थी।
बिल्कुल बनी थी, क्योंकि यही तो इनका आर्टिस्टिक क्रिएटिव जो होता था वो जस्टिफाई करता था। अच्छा ठीक है, जो हो गया सो हो गया, भूल जाओ, आ, फिर से चलते हैं, मतलब ठीक है वो तो आगे रिकंसिलिएशन तो होगा ही, वो तो चलना चलना है, मगर अपने प्रॉब्लम्स को फर्मली उठाना और उस पे उठा के ताकि ये दोबारा ना हो इतिहास में, ये इंपॉर्टेंट चीज है। वरना तो हम तो अगरबत्ती जला के, वो कोई बदबू आ रही है अगरबत्ती जला दी, तो वो टेम्परेरी काम से काम नहीं चलेगा। तो फिर ये जब मूवी बनी, आ, फिर इसकी मार्केटिंग थी, पैसा नहीं था, कोई पीआर एजेंसी नहीं थी, और विवेक जी ने बोला कि नहीं आ, हम तो यूएस से करेंगे स्टार्ट, क्योंकि अच्छा किया कि यूएस से स्टार्ट किया, क्योंकि इसकी प्राइवेट स्क्रीनिंग, और यहाँ पे करीब 16 सिटीज में आ, सभी सिटीज में इसकी स्क्रीनिंग हुई, लगभग 25 यूनिवर्सिटीज में, इंस्टीट्यूशंस में इसका आ, प्रचार हुआ, एक डिबेट्स हुए, चाहे वो यूनिवर्सिटीज थे, कॉलेजेस थे, तो उससे काफी अच्छा माहौल हुआ। और जो माहौल यूएस में हुआ, जहाँ पे भी देखिए कश्मीर जो था वो अब तक ये माना जाता था ये कश्मीरी हिंदुओं की प्रॉब्लम है, ये मेरी प्रॉब्लम नहीं है। आंध्रा का कोई था वो बोलता था मेरी प्रॉब्लम नहीं है, जो कश्मीर की प्रॉब्लम है उनकी प्रॉब्लम है, और कुछ लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है। इसी तरह से मराठी था वो भी इस तरह से। सो अनफॉर्चुनेटली ये जो कश्मीर इतनी बड़ी त्रासदी थी, इसको एक साइलोज में देखा जा रहा था, that was also creating problems. तो अच्छी चीज ये हुई जब हमने यूएस में इसका पब्लिसिटी किया, हमने बोला कि नहीं, we have to give ownership to everyone, चाहे वो सिंधी है, चाहे वो मराठी है, चाहे वो तेलुगु है, कन्नड़ है, जैन है, सिख है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, अमेरिकन है, अफ्रीकन अमेरिकन है, ओरिएंटल है, चाइनीज है। तो वो सारा हमने इसको मैकेनिज्म को इस तरह से डिवाइस किया, सबों ने ओनरशिप ली, और तब जाके 36 ऑर्गेनाइजेशंस ने इसका पूरा लॉजिस्टिक्स में पार्टिसिपेट किया। और यहाँ पे पूरा जो यूएस का पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसमें पेनिट्रेट किया। और फिर जब स्क्रीनिंग्स हुई तो पावर ऑफ this art इतना था कि सभी लोग रो रहे थे हमारे साथ, चाहे वो अफ्रीकन अमेरिकन थे, चाहे वो मैक्सिकन हिस्पैनिक थे, चाहे वो ऑस्ट्रेलियन थे, चाहे वो आ, कोई भी थे, आ, सब लोग इकट्ठा हर एक जगह हर एक स्क्रीनिंग में दे फेल्ट टेरिबली बैड। तो इसका ये मतलब था कि ह्यूमन ह्यूमैनिटी एक ऐसी चीज है जो कि सबों को जोड़ती है। मगर Bollywood का जो चैलेंज था, क्योंकि एक इकोसिस्टम पिछले बत्तीस साल से, चाहे वो Bollywood हो, चाहे वो पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम हो, चाहे वो सिविल सोसाइटी हो, एक इकोसिस्टम बन गया था और वहां पे इस सच्चाई को बर्दाश्त करने के लिए ताकत नहीं थी। तो तभी जब ये मूवी आगे बढ़ने लगी तो ये जो एजेंसियां हैं ये काम चालू करने लगी, देखिए जी ये प्रोपेगेंडा मूवी है।
उससे पहले आप उस पर आए, उससे पहले कि उस पर आए, मुझे अमेरिका से संबंधित भी कुछ पूछना है।
जी
उसके पहले मैं दर्शकों से अनुरोध कर लूँ कि आप अपने प्रश्न पूछ सकते हैं सुरेंद्र, डॉक्टर Surinder Kaul जी से, और उसके लिए आप व्हाट्सएप और सुपर चैट दोनों के माध्यम से प्रश्न पूछ सकते हैं। जो लोग भी इस समय देख रहे हैं वो कृपया लाइक का बटन अवश्य दबा दें। आपको जब यूएस में स्क्रीनिंग आप करवा रहे थे तो आपको जो यूएस में आईएसआई और मुस्लिम ब्रदरहुड के जो एम्बेडेड ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कायर है, सी ए I R, या I M A C है, या उसी का एम ए एन ए है, इस तरह के, तो ये ऑर्गेनाइजेशन वहाँ बहुत डीपली एम्बेडेड हैं और लगातार ये हिंदू हेट्रेड फैलाते रहते हैं।
बिल्कुल,
तो इन्होंने कोई किसी प्रकार से इसको सैबोटाज करने का प्रयास नहीं किया क्या?
हमारी जो स्ट्रैटेजी थी तो दैट वाज वेरी यूनिक, क्योंकि हमको मालूम था कि दैट ये किसी प्रेशर में आ, इसको साबोटाज ना किया जाए। तो हमारी स्ट्रैटेजी जो थी कि हम लोग कर रहे थे कि हम कर रहे हैं यूएस में, मगर किस दिन कब हो रहा है वो हम पता नहीं रहे थे। जब वहां का कार्यक्रम खत्म हो जाता था तब हम पूरे वीडियोस डाल देते कि आज हमने न्यूयॉर्क में किया, आज हमने वॉशिंगटन डीसी में किया, अब कल कहां हो रहा है ये किसी को नहीं मालूम था। So it was a very very strategic ये, क्योंकि हमें डर नहीं था करेंगे क्या, मगर अननेसेसरली हम चाहते थे कि लोग इसको देखें और इसको आ, एक वो वेपन वो लोग ना इसको यूज करें और डिफरेंट एंगल की ओर ना लें जिसमें हम नहीं जाना चाहते। तो we successfully navigated that. Challenges थे, आ, कुछ थ्रेटनिंग्स भी आई, जो इक्का दुक्का सिटीज़ में थोड़ा रेस्टलेसनेस हो गया था वो वो हमने देखा था कि कुछ हम कर रहे थे एंटिसिपेट, मगर नहीं कर पाए, क्योंकि ये जो सच्चाई थी उनको मालूम था कि भाई ये सच्चाई है, इसको अगर हम छेड़छाड़ी करेंगे तो ये बूमरैंग हो जाएगा, ये हम हम पे ही चढ़ेगा। सो शायद ये भी एक सिग्नल था कि let it pass. तो बट स्ट्रेटेजिकली we worked, तो इसलिए कोई
टाइम्स स्क्वायर में कुछ प्रॉब्लम आई थी शायद?
टाइम स्क्वायर पे देखिए, इसको इतना आशीर्वाद मिला मूवी में, पूरे यूएस में आ, बहुत आशीर्वाद मिला, जिसके लिए हम बहुत सबों के बहुत आभारी है। अब खैर उस समय यूएस में था, उसके बाद तो पूरे विश्व ने इसको स्नेह दिया, खासतौर पे हमारे इंडियंस ने, सबों ने इसका ओनरशिप लिया। तो वो एक था कि नहीं, जो हमें खेद था कि कोई हमारी बात सुनने के लिए तैयार नहीं था, आज हम जब हमने देखा अपनों को खड़े होते हुए कि सच्चाई क्या है और हमको इसके बारे में क्यों नहीं पता लगने दिया और उसके रिएक्शंस कैसे थे, मतलब शांतिपूर्ण सबों ने दिखाया, मतलब जो सिंपैथी थी उसके लिए हम सभी बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं सबों को। जहाँ तक टाइम स्क्वायर था, अब इतना स्नेह मिला कि टाइम स्क्वायर पे जो प्रतिष्ठित जगह है, इतनी एक्सपेंसिव जगह है, लोगों ने पैसा दिया और तब जाके जहाँ टाइम स्क्वायर पे स्टैंड विद कश्मीर और कश्मीर के बारे में जितना अनाप शनाप बोलते थे, वो बिल्कुल Kashmir Files टाइम स्क्वायर पे लगा दी। So that was a momentous occasion for Bharat.
वहाँ पे कुछ प्रोटेस्ट भी किया था ना टाइम्स स्क्वायर में कुछ लोगों ने आपके विरुद्ध?
टाइम ने प्रोटेस्ट तो हुए थे, प्रोटेस्ट हुए थे, मगर छुटपुट छुटपुट अटैक्स चलने लगे थे। जब इनको पता चला कि अच्छा ये तो बहुत, क्योंकि ये तो ओपनली उनने बताया कि हमको तो पता ही नहीं लगने दिया, ये तो इनने इतना सारा कवर कर लिया, तो वहाँ पे टाइम स्क्वायर पे आके आ, थोड़ी अड़चने भी आई, थोड़ा एक रोड ब्लॉक था कि इसको हम नहीं आने देंगे टाइम स्क्वायर पे। जो एजेंसीज थी उनको उनने कांटेक्ट किया, आ, कुछ प्रोटेक्ट लेटर्स लिखे, जो वहाँ का मेयर्स थे, एडमिनिस्ट्रेशन थे, उनको रीच आउट किया, मगर वो सारा स्ट्रैटेजी जो हम थी हमारी थी वो सक्सेसफुल हुई and we were able to navigate. Challenges तो बहुत थे, चैलेंजेस तो बहुत।
जी, दर्शकों से अनुरोध है कि आप
और हमारा जो संजय जी बहुत जरूरी बोलना है, हमारा जो ऑब्जेक्टिव एक था कि देखिए कश्मीर की प्रॉब्लम कश्मीरी हिंदुओं की है, कश्मीरियों की है, हमको उससे बाहर निकलना था। और ये हमारा एक प्रोजेक्ट था to unite the Indian diaspora, in unite the Indians irrespective of caste, creed, religion and language. ये सारा डिमॉन्स्ट्रेट हुआ और सभी तेलुगु क्रिश्चियंस, तेलुगु हिंदू, मराठी, सिख्स, सारे यूनाइटेड होके पूरा ओनरशिप लिया और और वही फिर जो ओनरशिप था वो इंडिया में ट्रांसफ़र हो गया। तो ये सारे चैलेंजेस थे। आपको, आपके दर्शकों को मैं और अच्छी चीज़ बता दूँगा, क्योंकि देखिए डिविनिटी जो हमारे संत लोग हैं, सबों के जो आशीर्वाद है, तो उससे क्या होता है। जब ये मूवी बन चुकी थी, यूएस की स्क्रीनिंग हो गई, उसके बाद एक और फ़ेज़ कोविड का आ गया, ओमिक्रॉन का आ गया, और सारे थिएटर्स बंद थे। विवेक जी ने घोषणा करी कि ये मूवी अब हम रिलीज़ करेंगे जनवरी 26 जनवरी 2022 को। तो इनिशियल प्लान था 26 जनवरी 2022 को रिलीज़ डेट, क्योंकि इसके रिलीज़ डेट तीन बार चेंज करने पड़े कोविड की वजह से। और अमेरिका में जो ये सक्सेसफुल कैंपेन चला, और जब ये लग रहा था कि 26 जनवरी को नहीं हो पाएगा क्योंकि थिएटर्स बंद थे, तो शायद विवेक जी सोच रहे थे कि मई में, मई के आसपास इसको रिलीज़ किया जाए, क्योंकि तब शायद तब तक थिएटर्स खुल लेंगे। मगर हम उसके लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि जो मेहनत यूएस में करी थी, जिस जो इसका यूएस में एक इसका ह्यूज पब्लिसिटी हुई थी, उसको हम अपॉर्चुनिटी को वेस्ट नहीं होना चाह रहे थे। तो फिर ये डिसाइड किया विवेक जी ने कि भाई थिएटर बंद है, जो कुछ थिएटर खुले हैं वो तो 50% कैपेसिटी पे है, पर उन्होंने बोला कि ठीक है 11 मार्च 2022 को रिलीज़ करते हैं, जो होगा देखा जाएगा। और मार्च 11 2022 को इसका ग्लोबल रिलीज़ डेट फिक्स हुआ, और उससे 4-5 दिन पहले थिएटर्स अभी 50% कैपेसिटी पे थोड़े-थोड़े खुलने लगे थे। मगर उससे पहले 3-4 स्क्रीनिंग्स हुई डिफरेंट सिटीज़ में, तो देखा कि थिएटर्स तो खचाखच बंद भर भर गए, भर गए ना सारा। ये देखिए डिविनिटी का एक ही ये मिसाल है कि जब आपको डिटर्मिनेशन है, आप जब कुछ करना चाहते हैं तो सारे आपके साथ वो दरवाजे खुलेंगे, और वही हुआ। और सारे दरवाजे इस तरह खुल गए कि Kashmir Files ने पूरा जैसे कि कोविड इवेपोरेट हो गया, सारे थिएटर <coughs> खचाखच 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 खचाखच। और इतने डिमांड्स आ रहे थे कि भाई हम तो यहाँ पे दिखाना चाहते हैं, मिशिगन में इतने सारे शहर हैं वहाँ पे दिखाना चाहते हैं, तो वहाँ तक पहुँच गई, छोटे-छोटे कंट्रीज़ में पहुँच गई, छोटे-छोटे शहरों में पहुँच गए, छोटे-छोटे डिस्ट्रिक्ट्स में पहुँच गए, और जो आशीर्वाद लोगों ने दिया, ये सच्चाई बिल्कुल सामने आ गई लोगों की।
मैं और आपसे ये पूछना चाहूँगा, दर्शकों से पहले अनुरोध है कि आप प्रश्न तो पूछें ही, साथ में आप अपने कमेंट्स भी डालते जाएँ बाद में, वीडियो के बाद में, और उससे हमें यह विश्लेषण करने में आसानी होगी कि आपको वीडियो कैसा लगा। ये Bollywood को क्या समस्या थी? Bollywood ने क्यों बॉयकॉट कर दिया आपका?
देखिए, मेरे को जहाँ तक मालूम है, क्योंकि विवेक जी के साथ तो बातचीत होती रहती थी, पल्लवी जी के साथ बातचीत होती रहती थी, बहुत चैलेंजेस उनको भी सामना करना पड़ा, बहुत चैलेंजेस। दो तीन दिन ग्लोबल रिलीज का आ, होने से पहले तो इनका तो भयंकर आर्ग्यूमेंट हुआ था, भयंकर आर्ग्यूमेंट हुआ था, मतलब कुछ कंपनीज के साथ में, जो कि क्योंकि कुछ ऐसी ताकतें थीं जो इसको साबोटाज करने की कोशिश कर रही
तो शुरू में तो स्क्रीन नहीं मिले थे, वो 400-500 स्क्रीन पे ही रिलीज हुई थी।
थी। हाँ, बिल्कुल, हाँ, बिल, बिल्कुल स्क्रीन नहीं मिल रहे थे, और जो फिर प्रेशर बढ़ा क्योंकि स्क्रीन नहीं दे रहे थे, स्क्रीन के लिए कुछ चीजें हैं जो बता भी नहीं पाऊंगा, एंड uh, मैं वो जो विवेक जी ने मेरे को बताया है कौन लोग जिम्मेदार थे, क्या चल रहा था उस समय, I will not, वो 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 तो उन्होंने तो उन्होंने तो लड़ाई की थी, उन्होंने बोला कि नहीं बंद कर दो स्क्रीनिंग को, अगर नहीं चलाना है तो बंद कर दो, don't sabotage, you are sabotaging it.
वो तो दिख रहा था, अक्षय पांडे की रिलीज हुई थी साथ में ना, बच्चन पांडे, वही कॉर्नर कर रहा था सारे।
क्योंकि जब इनिशियल फेज में स्क्रीन नहीं दे रहे थे तो एक साबोटाज की प्रक्रिया चल रही थी।
नहीं तो ये तो पीवीआर तो इन्हीं लोगों के द्वारा ही तो ओनरशिप है मेरे ख्याल से। किसकी है ये पी पीवीआर को ये करण जौहर इत्यादि तो यही तो ओन करते हैं, इनके सबके स्टेक्स हैं इसमें बड़े बड़े। तो ये तो जो आपके बड़े जितने भी हैं प्रोडक्शन हाउसेस, चाहे वो आपका धर्मा प्रोडक्शन हो या वाईआरएफ हो या और दो तीन जो बड़े प्रोडक्शन हाउसेस हैं, तो वही सारे ओन करते हैं इनको। तो फिर उनके हिसाब से ही स्क्रीन्स भी जो है वो भी एक बड़ा स्कैम हो गया है कि स्क्रीन्स किसको कितनी मिलेंगी। अब आप ये देखिए कि अभी एक ये फिल्म आई थी की करण जौहर की ब्रह्मास्त्र, तो ये तो फेल होने वाली फिल्म थी, लेकिन उसको ज़बरदस्ती आठ दस हज़ार के दो हफ्ते तक आठ दस हज़ार स्क्रीन रोक के रखे रह गए।
एग्जैक्ट।
लोग नहीं आते थे उसमें थिएटर में दस पंद्रह, और चारों तरफ सौ डेढ़ सौ करोड़ तो केवल पीआर पे खर्च कर दिए। अंत में भेद खुल गया कि मूवी फ्लॉप है। तो इन लोगों के तो हाथ बहुत लंबे हैं, तो इन्होंने तो आपके सुशांत सिंह राजपूत जैसों को तो सुसाइड ही करवा दिया। तो और तो आप सोच लीजिए कि ये इनसे लड़ने के लिए बहुत बड़ा कलेजा चाहिए। तो विवेक अग्निहोत्री जी की भी, आप लोगों की भी प्रशंसा करनी होगी कि आपने इस माफिया से एक, एक तरफ से तो <laughs> आपने जो कश्मीर का जो माफिया है उससे आपने चुनौती दी उसको, और दूसरी तरफ ये जो Bollywood का माफिया है वो उससे भी बड़ा माफिया है, क्योंकि ये सफ़ेद पोश माफिया है।
संजय जी, आपने तो देखा होगा दो तीन महीने पहले रिलीज होने से पहले, चाहे वो एनडीटीवी का रोल था, क्या था, क्या उनने लगा दिया था कि ये एक प्रोपेगेंडा मूवी है, जो कि उनने बाद में हटा दिया उस चीज को।
क्या क्या स्टेप्स चल रहे थे दो तीन महीने से पहले। विधु विनोद चोपड़ा की वाइफ ने जो आर्टिकल लिखा इसके बारे में, किस तरह से रेप्यूट, किस तरह से ये किया।
हाँ, अनुपमा ने, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जो Bollywood का जो मेन चैनल था, क्योंकि Bollywood को पता उस समय नहीं पता चला, उनको मालूम था कि ये हो क्या रहा है। तो जो इसकी मार्केटिंग थी, कोई बजट था नहीं, तो लोगों ने अपनी ओनरशिप ले ले लेके ले लेके ले लेके अपने रिश्तेदारों को बांटा, ये किया। ये शायद Bollywood को हजम नहीं हुआ। उन्होंने लोगों का पावर देखा, उन्होंने बोला कि हम तो कुछ भी नहीं है, ये जो 14-15 करोड़ की मूवी है ये कहां से कहां पहुंचा दी लोगों ने। तब इनको रियलाइज हुआ कि हम तो एक छोटा सा ड्रॉप है ओशन में, ये तो सारा विल है of the of of people. तो वही चीज आपके दर्शकों को बता दूं, जो कि आप जो चाहेंगे वही होगा, चाहे वो Bollywood हो, चाहे वो करण जौहर हो, चाहे वो कोई भी हो, कोई माइका लाल है, कुछ नहीं कर सकता। मगर ये जो है सच्चाई, और वो अपने आप में विश्वास रखें, अपने आप में वो दृढ़ता रखें, तो ये काम हो जाएंगे। ये तो बिगिनिंग है, अभी तो Bollywood परेशान है, ये इनका पीआर कैसे हो गया, इनके पास तो कोई पैसा नहीं था, ये क्या चमत्कार हो गया। अभी इस पे <laughs> काफी रिसर्च चल रहा होगा, इसकी एजेंसियां कौन थी, इसको फंडिंग कौन कर रहे थे, इसका क्या कर, मगर कुछ नहीं, नहीं कर रहे। So that was the beauty कि लोगों की शक्ति जो है उसके सामने हर एक को झुकना पड़ता है, और झुक के आप लोगों ने इनको झुकने पे मजबूर किया और झुकाया भी। उसके लिए आपका सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल, हमने तो खूब खूब इसके ऊपर किए और बिल्कुल अपने सारे सोशल मीडिया से सबसे और बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, बहुत चारों तरफ इसकी प्रशंसा भी हुई। और मुझे लगता है कि आप सभी लोग जो हैं ये प्रशंसा के पात्र हैं, न केवल प्रशंसा के, आप लोगों की जो दृढ़ता थी, जो आप लोगों ने साहस दिखाया, तो वह भी अत्यंत प्रशंसनीय है। तो आइए अब हम दर्शकों के कुछ प्रश्न ले लेते हैं, और यदि कोई और रोचक तथ्य बताना चाहें आप तो स्वागत है।
जी जरूर।
यदि कोई और रोचक तथ्य बताना चाहें।
ये रोचक तथ्य तो बहुत सारे हैं, मतलब चाहे वो स्क्रिप्ट राइटिंग है। स्क्रिप्ट राइटिंग जब इसकी हुई तो विवेक जी तो हिमालय पे चले गए, पहाड़ पे चले गए। जब उनने देखा ये क्या भयानक चीज हुई है, ये क्या हुआ, जब उनको एहसास हुआ ये क्या कर रहा हूं मैं, ये क्या क्या हुआ है, जब उनको मैग्नीट्यूड पता चला तो he went to the Himalayas. वहां पे उसने स्क्रिप्ट लिखा इस चीज का। स्क्रिप्ट मतलब सब तो रेडीमेड ही था, बट इसको अलाइन करना था, तो वहाँ पे जाके उन्होंने लिखा। इसके बाद जो यहाँ पे जो स्ट्रगल्स थी, बहुत सारी स्ट्रगल्स थी आ, आ, मगर कैपिटल हिल में उनका आना, कैपिटल हिल में, क्योंकि हम लोग भी ये दृढ़ता से दिखाना चाहते थे कि बहुत सारे डायरेक्टर्स हैं जो कि सच्चाई पे हैं, मतलब जो फ़िल्म इंडस्ट्री के हैं डायरेक्टर्स, वो लिखना चाहते हैं, मगर जो इकोसिस्टम है वो उनको वो करने नहीं दे रहा है, क्योंकि उनको मालूम है कि उनको सपोर्ट नहीं है, अगर वो करेंगे तो कोई है ही नहीं पीछे, तो वहाँ पे हमारी दाल नहीं गलती थी। मगर ये एक ओकेजन था ये मैसेज कन्वे करने के लिए कि अगर आप सत्य की राह पे चलेंगे, हम आप सबको गोदी पे उठाएँगे, हम आपको you will be our everything, इतना सपोर्ट दे। सो वो भी हमारा एक ऑब्जेक्टिव था ताकि एक मैसेज चला जाए जो कि साइड लाइंस में बैठे हैं, जो सच्चाई के बारे में लिखना चाहते हैं, नहीं लिख पाते हैं कि क्या होगा, मेरे को थोड़ी सपोर्ट मिलेगा, वो भी हम उसको दिखाना चाहते थे कि नहीं सपोर्ट मिलेगा। जो विवेक जी का था वो that was also a message to all those directors who want to do the right thing, और we were successful in doing and we are proud of doing that and will continue to do that.
हाँ जी हाँ, हमने तो उसके ऊपर कोई छः सात एपिसोड्स किए थे, याद है, और उसमें से कई सारे तो बहुत ज़बरदस्त वायरल हुए थे। तो अब हम दर्शकों के प्रश्न ले लेते हैं।
जी जी संजय जी।
तो दर्शकों से अनुरोध है कि कृपया इस वीडियो को शेयर करें, इसको लाइक करें और साथ-साथ आप हमें सब्सक्राइब भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। आपको याद भी दिला दें कि पाँच और छः नवंबर को हमारा एनुअल फेस्टिवल होने वाला है, दी एनुअल समिट 2022, उसमें आप सभी लोग आमंत्रित भी हैं। प्रश्न राम कपूर जी का प्रश्न है, नमस्ते Sanjay ji and Kaul ji, please tell about upcoming movie of Vivek Agnihotri ji, Delhi Files and any upcoming series और movie coming on Subhash Chandra Bose death mystery.
आ, आ, सबसे पहले एक्चुअली जब संजय जी ने बताया कि एक कार्यक्रम करने जा रहे हैं Kashmir Files पे, तो मैंने विवेक जी से कॉल किया। मैंने अभी तीन चार दिन पहले उनको बोला कि भाई संजय जी Jaipur Dialogues Kashmir Files पे स्टोरी करना चाह रहे हैं, तो मैं क्या बोलूँगा वहाँ पे, तो आप चलिए वहाँ पे। तो वो भी आजकल इस समय बिजी हैं कोविड पे जो वो मूवी बना रहे हैं, तो उसमें अभी बिजी हैं, तो बोले मैं नहीं आ पाऊँगा, मेरे पास बहुत सारा समय की प्रॉब्लम है, तो पर मैं ज़रूर उनके कार्यक्रम में रहूँगा। वो संजय जी को बहुत पसंद भी करते हैं। तो जहाँ तक अभी वो इस समय कोविड मूवी पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, शायद उसकी शूटिंग दिसंबर जनवरी में वो कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद वो दिल्ली फाइल्स की ओर जा रहे हैं। उसका एक पूरा रिसर्च बहुत जोरों पे चल रहा है। और जहाँ तक मेरी बात हुई है विवेक जी ने, तो उन्होंने बोला कि Delhi Files will be at least hundred degree more than Kashmir Files. तो डिटेल्स बताया नहीं है।
100 degree more, that will be quite quite a lot.
हाँ हाँ yeah, so that will be that will be more uh, research oriented, uh, um, more this thing than Kashmir Files. So आप तैयार रहिए, अभी देखिए कैसे क्या क्या होता है। तो बेसिकली uh, बाकी तो विवेक जी अपने उचित समय पे जो उनको बोलना चाहते हैं वो बता बता ही देंगे।
Ji next Vasant Shetty ji, why is government wasting our tax money on state who did genocide of our Pandits, gets more revenue than any other states, I guess. Uh, as a Sanatani, I'll not even visit Kashmir, even as a tourist. It is a hell on earth. Uh, वैसे रेवेन्यू की जहाँ तक बात है तो gets ten times more grants than Bihar per capita. ये तो जब 370 हटा था ये सारे फैक्ट्स तो सामने आए ही आए थे, उसमें कोई
वसंत जी, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और जिस एंगल से आप ये प्रश्न पूछ रहे हैं मैं इसको अच्छे से समझ गया और वही हमारी भी प्रॉब्लम है। देखिए, एज रिगार्ड्स कश्मीर पे जो करंट एस्टेब्लिशमेंट है, इनका मापदंड of success is peace in Kashmir. ठीक है, पीस होना चाहिए, there should be no loss of lives. दूसरा है डेवलपमेंट, ठीक है, डेवलपमेंट भी किसी हद तक जरूरी है, मगर जो हमारा मानना है, जो हमारा लिटमस टेस्ट है कश्मीर के बारे में, वो है जब जो संस्कृति, जो सिविलाइजेशन वहाँ से डिस्कनेक्ट हो गई है, जिसको हटा दिया गया अंडर द प्लान निजाम मुस्तफ़ा, अगर आप उस सिविलाइजेशन को रिकनेक्ट नहीं करेंगे तब तक आप इसको, आप सक्सेसफुल हुए हैं कश्मीर के बारे में, I don't think that is the right statement. आप चाहे कितना भी डेवलपमेंट करिए, आप चाहे कितना भी रोजगार दीजिए, जब तक आप इस सिविलाइजेशन को, जो कि पाँच हजार साल से ज्यादा सिविलाइजेशन है, उसको रिकनेक्ट, रीएस्टैब्लिश नहीं करेंगे, I don't think you will have, you can make a statement that everything is all right in Kashmir. और जहाँ तक आपका ये सवाल है कि why should be wasting tax money on the state government शायद आपको मेरे जवाब से काफी uh, हम क्या चाहते हैं uh, उसके बारे में भी थोड़ा एंगल पता चल गया
जी हाँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं क्योंकि जो जोनराज की जो राजतरंगिणी है उसमें उन्होंने इसको परिभाषित किया है और इसको इन्होंने कहा है जाति संहार। और जाति संहार की परिभाषा जो उस समय जोनराज ने दी थी, मेरे विचार से वो संभवतः सोलहवीं शताब्दी की बात है, जब तीसरा निर्वासन होकर चुका था औरंगज़ेब से पहले वाला, ये औरंगज़ेब का हो गया था या नहीं, औरंगज़ेब से पहले वाला, आपके क्या नाम है उसका, वो चाक था ना,
बिल्कुल। राइट। चाक डायनास्टी, हाँ, दुरानी।
चाक चाक डायनेस्टी वाला।
या
हाँ, तो दूसरे और तीसरे के बीच में जो उन्होंने लिखा था जाति संहार, तो जाति संहार में यही है कि आपकी संस्कृति नष्ट हो गई, आपके जो आपका भाषा नष्ट हो गई, तो ये सब करने से ही तो जातियाँ जो है वो काल के गाल में समा जाती हैं। तो बिल्कुल सही बात है और उसके प्रति आप सही कह रहे हैं, इस सरकार की भी कोई प्रायोरिटी नहीं है और इसको हम लगातार इंगित करते रहते हैं। आप देखेंगे कि अ, वैसे तो हम इस सरकार को कई नीतियों में काफ़ी इसके प्रशंसक हैं, लेकिन कश्मीर की जब नीति आती है तो हम इसके घोर आलोचक हैं, क्योंकि हम इनकी कश्मीर नीति से बिल्कुल भी सहमत नहीं हैं, क्योंकि ये इसको समझ ही नहीं रहे हैं।
या देखिए हमको हमारे समाज
ये किसी प्रकार से, जैसे पहले लोग जो थे वो जिहाद के साथ सेटलमेंट कर लेते थे, ये लोग भी जिहाद के साथ सेटलमेंट करके आगे काम बढ़ाना चाहते हैं, वो कतई स्वीकार्य नहीं है।
संजय जी देखिए, हमको काफी उम्मीदें थी करंट एस्टैब्लिशमेंट से, आ, मगर दुख होता है। ठीक है, अच्छा काम कर रहे हैं, भारत के लिए अच्छा काम कर रहे हैं, there is no doubt about it. Kashmir के मामले में बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। देखिए, हमारा जो खेद है कि पिछले आठ साल से कोई एंगेजमेंट प्रोसेस ही नहीं है कम्युनिटी के साथ। आगे क्या होना है क्या नहीं होना किसी को कुछ मालूम नहीं। कम से कम चार पांच बार हमने भी अपॉइंटमेंट लेने की कोशिश करी, ठीक है कोविड था, ये था, मगर नहीं मिल रहा है। एक एक वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि जो कॉन्फिडेंस होना चाहिए इस करंट गवर्नमेंट से। अभी देखिए आज ही टारगेटेड किलिंग हो गई एक और आ, कश्मीर में।
जी।
ये चल रहा है। 90 एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 के बाद अभी तक तो कम से कम 20-25 टारगेटेड किलिंग्स हुई हैं। मगर हमारे जो एम्प्लॉइज हैं, प्राइम मिनिस्टर पैकेज के एम्प्लॉइज हैं, पिछले इतने महीनों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, उनका उनकी तनख्वाह भी बंद कर दी। भाई जो कॉन्स्टिट्यूशन का सबसे पहला राइट है, राइट टू लिव, आप उनको धकेल रहे हैं, जो कि उनका वो ड्रैकोनियन लॉ था, उसके उन्होंने वो एग्रीमेंट कर दिया, उसी उसी के बारे में आप उनको वहां पे भेजना चाह रहे हैं एज सिटिंग डक्स, ऐसे नहीं चलेगा। You have to have a comprehensive plan. तभी हमने अभी 26 और 27 नवंबर को एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बुलाया है, क्योंकि we want to make awareness to the government कि that we have to exert for our rights. क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि बाकी लोग वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम शोर करते हैं तो ये प्रेशर में आते हैं, और हम इतने टाइम से कर रहे हैं क्योंकि वोट बैंक नहीं है। That is the main problem. तो हमको कंसोलिडेट करना है with all Indians as a vote bank to create a pressure on the government, even to the current establishment.
Yes, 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 yes. Pressure तो has to be there. Next. Harpal Rajput, एक मूवी कुरान पे भी तो यह इमारत ही ढह जाएगी। वो तो हमारे एक्स मुस्लिम्स जो है वो बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं, वो, वो उतना काम तो कोई नहीं कर सकता। Next, Mohit Kumbhajkar, I read Jagmohan ji's book My Frozen Turbulence in Kashmir. One of my takeaways was Rajiv Gandhi seemed equally responsible as Abdullah's and likes by his indifference while in power and petulant actions like inciting Turkman Gate, painting the governor as anti-Muslim and anti-370 in front of the Kashmiri Muslims and attacking him through his sycophants like Mani Shankar Aiyar while out of power to gain power. Would you corroborate this? And if yes, yes, should a film on Kashmir? Uh, Mohit ji, all of these, uh, events are documented in my book, The Unbreaking India. और, uh, मैं सुरेंद्र जी से कहूँगा कि वो इसका उत्तर दें।
नहीं नहीं, सही बिल्कुल बात है मोहित जी ने। Frozen turbulence was one of the documented thing about the terrorism in Kashmir. और उस समय क्या नेक्सस चल रहे थे, जो पॉलिटिकल एलिट्स थे, चाहे वो दिल्ली में थे चाहे वो स्टेट में थे, और जो सेपरेटिस्ट थे, किस तरह से तालमेल कर रहे थे। Actually they were trying to balkanize India themselves. और ये जो नेक्सस बढ़ रहा था, बढ़ रहा था, बढ़ रहा था, ये तो पार्लियामेंट तक पहुँच गया जब जिलानी वहाँ पे ओपनली एक नेक्सस विद अर्बन नेक्सस करके अदर उनने वो एक बड़ा ये लैंडस्केप बना दिया था to tackle the government, tackle the law and order machinery and to create and subvert the nation. ये ये सेशन तो पार्लियामेंट के दो किलोमीटर के बाहर हुआ था ओपनली, और हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट्स उसको बढ़ावा दे रहे थे, यासीन मलिक को बढ़ावा दे रहे थे। They were, this was the level of degradation जो हुआ था amongst Indians also, amongst the corporate India, किस तरह से वो उनको एक्सेप्टेंस की ओर लेके जा रहे थे। एंड ये बहुत ही मुश्किल था हमारे लिए ये देखना कि the person who is responsible for our genocide वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक पहुँच के प्राइम मिनिस्टर को हैंडशेक करता है। क्या पॉलिटिकल मैसेज जा रहा था, क्या सिस्टम चल रहा था? आप देखिए क्या क्या एलिमेंट्स थे पॉलिटिकल सिस्टम में जो कि इंडिया को खुद ही खत्म कर रहे थे। So that was the level of degradation we have seen. पर Time, determination, not for us, for all of you. तभी चेंज होगा, तभी चेंज हो रहा है। So we have to create that pressure, and वहां पे Jaipur Dialogues plays a very vital role. We need, all need to support it. We need to strengthen it. ये एक पूरा एक मीडिया चैनल बनना चाहिए, तभी ये सारी चीजें में फर्क आएगा।
जी, thank you. Uh, next, I think there is one other question. Mm, I watched Kashmir Files 3 times. When I saw the climax for the first time, I just got lost. I was walking for 15 minutes, not realizing I had to take auto to go home. Salute to VRA, Vivek Ranjan Agnihotri. Awesome movie. Yes, it was.
Yeah, Vasant ji ने, he has cashed the, this is what was the state. जो भी मूवी देखने जाता था, he was shocked, he or she was shocked. एक पिन ड्रॉप साइलेंस हो जाती थी। एंड एक जो एडजेसेंट बैठा है उसको देखना नहीं चाहता था। नोबडी वांटेड कि मेरी ओर कोई देखे। इतना, इतना हाल था। And you have captured the sentiments very well, Vasant ji. Uh, that was the story of every individual. और इस मूवी से हमको तो मालूम था हमारे साथ क्या हुआ। जो हमारे, uh, इंडियंस थे, हमारे साथ देखते थे, they had a feeling of guilt, बहुत जबरदस्त गिल्ट। और जब उनने मूवी देखी, जो उनके कश्मीरी हिंदूज कांटेक्ट में थे, उनको रीच आउट किया, भाई ये मूवी सही है क्या? दे वर नॉट रेडी। उनको बड़ा लग रहा था ये मूवी है तो शायद इसमें एग्जैजरेशन किया है। और बोला, फिर वो बोलते थे ओ my goodness, हमको तो बिल्कुल पता नहीं आपके बारे में, आप लोगों ने कितना सहा है, कितना बर्बरता आप लोगों के साथ हुई है। तो वहां पे वो सभी उनको बोलते थे my hats off to you, जो आप लोगों ने झेला है। और जो non Indian community, international community थी, चाहे यूथ थे, उनमें जो फीलिंग आई कि ये जो जेनोसाइड है, ये 1800 का जेनोसाइड नहीं है, ये तो 1990s में हुआ है। Why this is not part of the history syllabus, why this is not being taught? तो ये एक यूनिवर्सल मैसेजेस आए थे during the release of the Kashmir Files. But your observation is 100% correct.
Absolutely correct. Actually तो मैंने तो खुद रिसर्च की है, पूरी किताब लिखी है और इसके 370 को जब मैं कर रहा था तब। और अ, मेरी किताब यदि आप पढ़ेंगे तो उसमें तो there are more ghastly facts, लेकिन even I was impressed by the movie, क्योंकि इस शू स्ट्रिंग बजट पे और सारे लिमिटेशंस के उपरांत भी जो मैसेज था वो बड़ा फोर्सफुली कन्वे हो रहा था।
Right.
Next, Rana Raj Chauhan, Jai Shri Ram Sanjay sir, can you tell the people about Gandhi family history? I mean Pappu Gandhi's grandfather. Thanks for your support to this nation. I mean, you're talking about, uh, Chacha Nehru? Well, a lot of Kashmiris get very sentimental about Pandit Nehru, though. <laughs>
Yeah, see, I don't want to mince any words. Rana ji, uh, thanks for asking this question. देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू तो हमारे ही समाज के हैं। No doubt he has done lot of good things for India, जो कुछ भी है, मगर equally he has done Himalayan blunders as regards Kashmir. There is no doubt about it. और जो हमें भुगत रहे हैं उनके ही ये जो फ्रेंडशिप का नतीजा है, किस तरह से उन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल को दरकिनार करते हुए अपनी मनमानी शुरू की। He was trying to sabotage his minister and that has created the whole mess. There is no doubt about it.
मैंने अभी किरण रिजिजू ने कुछ डॉक्यूमेंट्स निकाले, मैंने तो उससे पहले भी डॉक्यूमेंट किया है। किरण रिजिजू शोज कि भाई पार्लियामेंट में उन्होंने एडमिट किया कि जुलाई 1947 में Hari Singh ji approached government of India. Hari Singh ji ने तो फरवरी में अप्रोच कर लिया था। ही वो he was seeing the way wind was blowing. उन्होंने कहा मेहरचंद महाजन को हमारा प्राइम मिनिस्टर दे दो, लेकिन Nehru put his foot down. So these are all, I don't know whether you read my book. If you haven't, please do. It's available in the United States. Unbreaking India, it is called.
Okay. No, no, we will, we will just.
Harish Pokhriyal, Patram Pushpam, thank you. Salute to all who contributed to make Kashmir Files. Certainly. धन्यवाद आप सभी को। और इसी के साथ हमारा प्रश्नकाल पूर्ण होता है और आज का सेशन भी यहीं हम विराम देते हैं इसको। डॉक्टर Surinder Kaul जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
Thank you. नमस्ते. धन्यवाद।